इसका मतलब ये है कि वो जो सोशल मीडिया आइकन है इनका, वही इनके दिमाग में सबसे ज़्यादा जगह रखता है और ये सिर्फ उसी से प्रभावित हो रहे हैं। तो इसका जो भयानक निष्कर्ष है वो ये है कि भारत का भविष्य इन्हीं घटिया सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के द्वारा निर्धारित हो रहा है। बहुत ही गैर जिम्मेदार और मूर्ख किस्म के लोग युवाओं में बहुत प्रसिद्ध होकर के यूथ आइकन बन गए हैं, कल्चरल ट्रेंड सेटर बन गए हैं। भारत के भविष्य के लिए ये बहुत खतरनाक बात है। क्या सभी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर नालायक और घातक ही होते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। कुछ बहुत बढ़िया सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हैं, लेकिन ये जो असली हीरो हैं इनको ज़्यादा फॉलोअरशिप या अटेंशन मिलता ही नहीं है। क्यों नहीं मिलता? प्रमुख कारण तो यही है कि जो हमारा youth है उसके दिमाग को गलत रोल मॉडल्स ने घेर रखा है। तो फिर सही चीज़ की ओर जाने के लिए जगह, स्थान उपलब्ध ही नहीं है। फूहड़ बदमिजाज लड़के आज वो सोशल मीडिया के सुपरस्टार हैं। सारी ज़िंदगी, सारी किस्मत तुम्हारी इसी बात से तय हो जाती है कि तुमने किसको अपना आदर्श बना लिया और किसकी संगति स्वीकार कर ली। और मैं दोहरा के कह रहा हूँ कि एक टीनेजर और एक जवान आदमी ज़बरदस्त तरीके से इम्प्रेशनेबल होता है, वल्नरेबल होता है। उसको जिसकी संगति मिल गई वो वैसा ही हो जाएगा। एक टीनेजर निन्यानवे प्रतिशत संभावना है कि किसी घटिया चीज़ की ओर आकर्षित होगा सोशल मीडिया पर, और जब वो घटिया चीज़ की ओर आकर्षित होगा तो वो जो घटिया चीज़ है उसको दस और लोगों को रिकमेंडेशन में दिखाएगा, दस और देखेंगे, उसमें से आठ उसकी ओर आकर्षित हो जाएंगे, क्योंकि घटिया चीज़ आकर्षक भी होती ही होती है। और फिर वो चीज़ फैलने लगेगी, ट्रेंड करने लगेगी, और धीरे धीरे ये जो घटिया व्यक्ति होगा अब वो एक सेलिब्रिटी हो चुका है। जब वो एक सेलिब्रिटी हो जाता है तो उसको फॉलो करना और ज़्यादा संभावित और आसान हो जाता है। देखिए, आपके ऊपर जब कोई खुला हमला करता है ना, तो उसके खिलाफ सुरक्षा का इंतज़ाम कर लेते हो। आपके देश पर कोई आक्रमण करे, चीन से, पाकिस्तान से, आपके घर पर कोई आक्रमण करे, हम्म, तो आप उसके खिलाफ सीमाएं चौकस कर लोगे, दरवाजे बंद कर लोगे, ये सब कर लोगे। पर जब आपका दुश्मन आपके mobile phone के अंदर से बात करता हो, वो भी सेलिब्रिटी बन करके, तो आप क्या करोगे? आपको पता ही नहीं चलेगा कि वो आपका दुश्मन है। बल्कि होगा ये कि लाखों करोड़ों लोग तो कह रहे हैं कि ये हमें जान से प्यारा है, ये हमारा स्वीट हार्ट है। टीनेज लड़कियों को भगत सिंह का पता हो ना हो, खुदीराम बोस का पता हो ना हो, विनय बसु का पता हो ना हो, पर वो कहेंगी नहीं, ये जो लफंगा है ये हमारा डार्लिंग है।
उसकी इतनी औकात है, उसकी इतनी हैसियत है कि तुमने उसको सर पे बैठा रखा है। सचमुच ये वही लड़के हैं जिन्हें स्कूलों से निकाला जाता है, ये वही लड़के हैं जो तमाम तरीके के बाल सुधार गृहों में पाए जाते हैं, ये वही लड़के हैं जिनसे आप दुनिया के किसी भी विषय पर दो मिनट कोई समझदारी की, तमीज़ की बात नहीं कर सकते। देश का जो सबसे बड़ा लफंगा हो, अगर वो देश का सबसे बड़ा टीनेज सेलिब्रिटी भी बन गया हो, तो समझ जाना चाहिए कि अब बहुत ज़बरदस्त खतरा है। और इस तरह के खतरे एक नहीं हज़ार हैं। जब इतना आसान हो गया है ज़िंदगी में सफल, सक्सेसफुल कहलाना कि कुछ नहीं करना है, आ जाओ सामने कैमरा रख लो और शुरू कर दो व्यर्थ प्रलाप, गाली गलौज, और रातों रात तुम स्टार हो जाओगे, तो फिर एक दो या चार पांच स्टार ही क्यों हो, गली गली से स्टार क्यों नहीं निकलेंगे इसी तरीके के बेहुदे? यही तो अब रोल मॉडल्स हैं। और अगर इनको हर तरह की सफलता मिल रही है, पैसे की भी मिल रही है, ख्याति भी मिल रही है, ताकत भी मिल रही है, तो जो दूसरे टीनेजर्स या जवान लोग हैं वो भी इन्हीं के नक्शे कदम पर क्यों नहीं चलना चाहेंगे? बताओ भाई, कौन लंबी चौड़ी पढ़ाई लिखाई करे और एक बड़े लंबे रास्ते पर चल करके ज़िंदगी में सफलता हासिल करे? करना क्या है? सबसे आसानी से तो हम खिंचते बुराई की तरफ ही हैं। तो जो सबसे गंदी और घटिया तुम्हारी बुराई हो उसको आकर कैमरे पे प्रदर्शित कर दो, लोग आकर्षित हो जाएंगे। और social media कंपनीज का इसमें फ़ायदा ही फ़ायदा है। माँ बाप यहाँ अपना टीवी देख रहे हैं, वो चंपू वहाँ पर बैठ करके यूट्यूब पर कुछ देखे जा रहा है। वो सुन क्या रहा था यूट्यूब पर, आपने देखा ये? अब आपको ताज्जुब हो रहा है कि मेरा चंपू शराब में और ड्रग्स में कैसे फंस गया। ऊपर उठने में हमेशा मेहनत लगती है ना, नीचे गिरना तो आसान ही होता है। आदमी के इतिहास में एक से बढ़कर एक ज़बरदस्त किशोर जवान लड़के लड़कियां हुए हैं। ऐसे हैं कि आप बिल्कुल उत्साह से, उमंग से, प्रेरणा से भर जाएं उनका जीवन देख करके। अक्सर उन्होंने बहुत छोटा ही जीवन जिया है, पर उनका वो छोटा जीवन भी आग की लपट की तरह रहा है। अभी मैंने जिन क्रांतिकारियों की बात की वो सब आपस में जुड़े हुए थे अधिकतर। उनको क्या मिली हुई थी? एक दूसरे की संगति। जैसे एक मशाल से दूसरी लौ जलती है। तो ये भी अगर महान हो पाए, ऊंचे हो पाए, ज़बरदस्त हो पाए, तो इसमें बहुत बड़ा योगदान इनको मिली सुसंगति का था। इनके ऊंचे आदर्श थे। उदाहरण के लिए बंगाल के जिन क्रांतिकारी लड़के लड़कियों की मैंने बात की, उनमें से कई सुभाष चंद्र बोस से अभिप्रेरित थे। तो उनके सामने एक उच्चतर आदर्श होता था। कल्पना दत्त के सामने सूर्य सेन का आदर्श था। जिस देश की जवान पीढ़ी बर्बाद हो गई, उस देश को अब दुश्मनों की ज़रूरत नहीं है। और याद रखिएगा, जो दुश्मन सीमा पार होता है वो कम खतरनाक होता है। जो दुश्मन आपके ही समाज में बैठ गया है, आप में से ही एक बन के, बल्कि रोल मॉडल और सेलिब्रिटी बन के, वो ज़्यादा खतरनाक होता है।